सब्सक्राइब कीजिए स्टूप चैनल को और दबाईए बेल आइकेन को ताकि आपको हमारी वीडियोज मिले सबसे पहले 2017 के विद्दान सभा चुनाव में बाहुमत से जीतने के बाद बीजेपी ने राज्ये में माहिला अपराद को खट्म करने की बात कही थी आपको बता दें की मुख्यमंत्री योगी आदित्यानात की बहन की एक ऐसी खबर सामने आई है जिसे सुनकर पार्टी का सिर्शम से जुग जाएगा बचपन में ही योगी ने छोड़ दिया था अपना घर आपको बता दें की योगी आदित्यानात का असली नाम अजै सिंग बिष्ठ है जो की बचपन में ही घर से बाहर निकल संयासी बन गए थे गौर तलब है कि गोरकपूर के गोरक्षनाट पीठ जैसे प्रख्यात मंदिर के महंत होते हुए आज बार सांसद और अब मुख्यमंत्री होने के बाद भी सी एम योगी का परिवार बधाली में रहने को मजबूर है बधाली में वक्त गुजार रहा परिवार आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यानाथ की तीन सगी बहने हैं जिन में से सबसे छोटी बहन शशी एक मंदिर के बाहर प्रसाद और फूलों की माला बेचने का काम करती है CM योगी आदित्यानाथ के बारे में सवाल पूछे जाने पर शशी ने बताया कि वेह नहीं चाहती कि किसी को पता चले कि वेह योगी आदित्यानाथ की छोटी बहन है इसलिए वेह एक जोपडी में अपने परिवार के साथ रह कर गुजारा कर रही है मंदिर के बाहर फूल बेचती है CM योगी की बहन इस वज़े के साथ साथ योगी आदित्यानाथ की बहन ने यह भी बताया है कि कोई भी शख्ष जोपडी में रहने वाली महिला के बारे में यह नहीं सोचेगा कि वे किसी मुक्य मंत्री की बहन हो सकती है CM योगी आदित्य नात की बेहन ने बताया है कि साल 1990 में उनकी शादी गड़वाल के ही रहने वाले पूरण से हुई थी और उनकी शादी के बाद योगी आदित्य नात घर छोड़ कर चले गए थे उसके बाद से आज तक उनके साथ कोई बात चीत नहीं हुई है CM योगी को भाई कहने में आती है शर्म आपको बता दें कि योगी आदित्य नात के साथ भाई बेहन है शर्शी का कहना है कि उनका योगी आदित्य नात के साथ बच्पन से ही बहुत लगाव था और जब से वे मुख्यमंत्री बने हैं तब से जब भी लोग उनसे CM योगी के बारे में पूछते हैं तो वे उनकी वेंद होने से इंकार कर देती हैं। इस खबर पर अपनी राए कमेंट बॉक्स में जरूर दे और ऐसे ही नियूज से अपडेट रहने के लिए चेनल को सबसक्राइब करना ना भूले।